कि चार बर्ष में 6,000 की रेकम 8,000 हो जाती है कितने समय में उसी दर से 525 रुपया की रेकम 700 हो जाएगी ओप्सन दिया हुआ है 5 बर्ष में 3 बर्ष, 4 बर्ष या इसमें से कोई नहीं टाइम दिया हुआ है 4 बर्ष, मूल्धन जो है 6,000 है और वह मिस्द्धन हो जाता है 8000 यानि मिस्द्धन 8000 है तो यहां से ब्याज निकालेंगे मिस्द्धन माइनस मुल्धन यहां से ब्याज आ गया 2000 अब A-S-I के फर्मूला पर हम लोग रख देंगे A-S-I बरावर होता है मुल्धन गुना समय गुना रेट बटा 100 तो A-S-I दिया हुआ है 2000 जो कि यहां से निकालें है मुल्धन दिया हुआ 6000 गुना 4 टाइम दिया हुआ है और रेट निकालना है बटा 100 जो कटता है उसको काट लेंगे यहां से रेट आ जागा 25 बटा 3 अब यही रेट के साथ अगला जो दिया हुआ है उसका हम लोग निकालना है समय तो मुल्धन दिया हुआ था 525 रुपरिया और मिस्रधन दिया हुआ था 700 और हम एसाइट निकाल दिये यहां से 175 रुपरिया अब फर्मूला रख देंगे 175 बराबर 525 गुना टाइट निकालना है तो टी गुना 25 बटा 3 यहां से रेट निकाले थे जो गुना 100 यहां से काट छट कीजिएगा तो 4 बराश अंसर आजाएगा चुकि इसका सही अंसर आजाएगा आपसा नमबर 3